आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे आपके पेडागॉजी ऑफ कॉमर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू को डिस्कस करेंगे, जो आपके एग्जाम पॉइंट व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अगर आपको हैंड रिटन नोट्स भी चाहिए आपके वाणिज्य शिक्षण के, तो वो भी आप ले सकते हो, परचेस कर सकते हो, और इंपॉर्टेंट एमसीक्यू प्लस प्रीवियस ईयर के पेपर सारी चीज़ें आपको वहाँ प्रोवाइड की जाएंगी। ठीक है, तो जो, जो बच्चे भी टेलीग्राम से ज्वाइन नहीं हुए हैं, टेलीग्राम से ज़रूर ज्वाइन हो जाए, क्योंकि जो भी लेटेस्ट अपडेट्स इंपॉर्टेंट एमसीक्यू होती हैं आपकी सारी की चीज़ें वहाँ पर प्रोवाइड की जाती हैं। चलिए, I hope आप लोग के पेपर्स जो हैं इकोनॉमिक्स के जितने क्वेश्चंस हमने बताए थे वहाँ से आपको बिल्कुल देखने को मिले। मीन्स फोर्टी आउट ऑफ छत्तीस क्वेश्चन बिल्कुल सेम टू सेम वही पढ़ाए हुए आए थे। काफ़ी बच्चों के अच्छे रिस्पॉन्स आए हैं, तो आप भी देर करते हुए न देरी करते हुए आप कॉमर्स के भी नोट्स प्लस एमसीक्यू को परचेस कर सकते हैं। बहुत अफोर्डेबल कॉस्ट है, कम कॉस्ट है, जो कि हर एक बच्चा उसको पे कर सकता है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं कि जो वाणिज्य जो शब्द का निर्माण किस शब्द से माना जाता है। और एक बात और है कि काफ़ी बच्चों को डाउट है क्या मैम नोट्स हिंदी में ही प्रोवाइड होंगे कि इंग्लिश में, तो जिसको हिंदी में चाहिए वो हिंदी में मिल जाएंगे और जिसको इंग्लिश में चाहिए तो इंग्लिश में मिल जाएंगे। उसके लिए परेशान ना होइए माध्यम के लिए, जिसको इंग्लिश में चाहिए नोट्स इंग्लिश में प्रोवाइड किए जाएंगे और जिसको हिंदी में हिंदी में। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, जो वाणिज्य का कॉमर्स जो शब्द है उसका निर्माण किस शब्द से माना जाता है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। व्यस्त, बिक्री, वाणी की व्यवसाय। तो वाणिज्य जो शब्द है इसका निर्माण किस शब्द से माना जाता है? व्यस्त से। दैट इज ऑप्शन नंबर मतलब बिजी। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा यहाँ पर बिल्कुल सही। सेकंड नंबर, नंबर क्वेश्चन है, वाणिज्य जो शब्द है किस भाषा से लिया गया है? किस भाषा से? लैटिन, अंग्रेजी, फ्रेंच की रोमन। ठीक है, तो वाणिज्य जो शब्द है वो लिया गया है, एक अंग्रेजी शब्द है। ठीक है, इट इज़ एन इंग्लिश शब्द, इंग्लिश वर्ड है वाणिज्य। ठीक है, और हिंदी में पूछा जाएगा तो उसे हम क्या बोलेंगे? व्यस्त, जो बताया पहला क्वेश्चन। वाणिज्य एक व्यापक शब्द है, यह स्टेटमेंट है, यह कथन है। वाणिज्य एक व्यापक शब्द है, क्या ये स्टेटमेंट सही है, गलत है कि पता नहीं कि इनमें से कोई नहीं। तो वाणिज्य एक व्यापक शब्द है, बेसिकली एक स्टेटमेंट एक सही है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट फोर है, किसके शब्दों में वाणिज्य शिक्षा शिक्षा शिक्षण का वह रूप है जो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से व्यापारी को उसके कार्यों के लिए तैयार करे। देखिए ये स्टेटमेंट जैसे बहुत ज़्यादा ऑथर्स के द्वारा जो भी डिफिनेशंस दी जाती है उसमें से क्वेश्चंस आपके बहुत ज़्यादा उठते हैं, तो आप एक बार ज़रूर सारे डिफिनेशंस को एग्जाम से पहले एक बार सारे डिफिनेशन को देख लेना, कौन सा डिफिनेशन किसके द्वारा दिया गया है, वो आपके ऑब्जेक्टिव के लिए भी इंपॉर्टेंट होगा और सब्जेक्टिव के लिए भी इंपॉर्टेंट, क्योंकि आप जब भी सब्जेक्टिव जो भी क्वेश्चंस आते होंगे वहाँ ऑथर्स के द्वारा आप डिफिनेशंस लिखते ही लिखते होंगे, और नहीं लिखते हैं तो लिखना चाहिए डिफिनेशंस जो ऑथर्स के द्वारा, क्योंकि वहाँ से आपको एक आंसर पे एक निखार आता है। ठीक है, तो उससे एग्जामिनर जो है, हाँ, तो वो आपके लिए एक अच्छा मार्क्स लाता है।
तो ये स्टेटमेंट किसके द्वारा कहा गया है? लॉयन, हैरिक, निकोलस की लोमैक्स। तो किसके शब्दों में? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। लॉयन ने ये कहा कि जो वाणिज्य, जो टीचिंग है वो डायरेक्टली या इनडायरेक्ट से क्या होता है, उसके व्यापारी को मीन्स ट्रेड के लिए क्या है, कार्य के लिए तैयार किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव है, किसके अनुसार जो वाणिज्य शिक्षा मुख्य रूप से आर्थिक शिक्षा का कार्यक्रम है जो धन को उपलब्ध, संचित और उसको व्यय करने से संबंधित है? निकोलस, लॉयन, लॉमैक्स की हैरिक। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी हो जाएगा बिल्कुल सही। ये स्टेटमेंट लॉयन के द्वारा कही गई है कि अगर हम लॉयन के अनुसार बात करें तो जो कॉमर्स टीचिंग ये है, ये ऐसा प्रोग्राम है, आर्थिक शिक्षा का ऐसा प्रोग्राम है जो कि धन को उपलब्ध, संचित और व्यय, व्यय का मतलब खर्च करने से रिलेटेड होता है। तो ये लॉयन के द्वारा ये स्टेटमेंट कहा गया है। उद्देश्य का शब्द शाब्दिक अर्थ संधि विच्छेद करने का क्या होता है? उद प्लस दिस प्लस यह, उदय प्लस दिस प्लस यह कि क्या होता है? तो यहाँ पर देखेंगे उद्देश्य का उत प्लस दिस प्लस ये, तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट है, इसमें उत से क्या अभिप्राय है? उच्च कोटि, उत्तम प्रगति, ऊपर की ओर की इनमें से सभी। तो इसमें उत से क्या अभिप्राय है? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा ऊपर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा कि उद्देश्य पूर्व निर्धारित साध्य होता है जो किसी कार्य या क्रिया को मार्गदर्शन करता है? NCERT professor B S Bloom, Carter V Wood की प्रोफेसर देव। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी हो जाएगा। प्रोफेसर बी एस ब्लूम ने कहा कि जो उद्देश्य, जो ऑब्जेक्टिव होते हैं वो पहले से ही एक निर्धारित साध्य होता है, जिस, जो किसी काम को, जो किसी क्रिया को क्या करता है, मार्गदर्शन या हम कह सकते हैं प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट है, क्रियात्मक पक्ष का विकास सिम्पसन ने कब किया? 1960, 1962, 1966 की 1969। तो क्रियात्मक पक्ष का जो विकास अगर हम बात करें तो ये किया गया 1962 में, बी ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट है, व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक हैं प्रोफेसर ब्लूम, रॉबर्ट मेगर, उपयुक्त दोनों की इनमें से कोई भी नहीं। तो यहाँ पर टेंथ का ऑप्शन हो जाएगा option number B, Robert Mager क्या है, व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन है, किसने लिखा कि पाठ्य चर्चा वह साधन है जिसके द्वारा हम बच्चों को शिक्षा के लक्ष्यों को प्राप्त करने की योग बनाने की आशा करते हैं। तो ये स्टेटमेंट किस ऑथर के द्वारा दी गई है कि जो पाठ्य चर्चा होता है वो एक ऐसा साधन हम कहें, एक ऐसा टूल होता है जिसके द्वारा हम जो भी बच्चों को जो भी एजुकेशन के जो भी उद्देश्य है, ऑब्जेक्टिव है, उसको प्राप्त करने के लिए उनको योग्य बनाता है। तो हेनरी जे ऑटो क्रोव के द्वारा, कनिंघम के उपयुक्त सभी। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, हेनरी जे ऑटो ने कहा। आप ऐसे भी याद कर सकते हो सब्जेक्टिव में लिखने के लिए कि हेनरी जे ऑटो ने ये कहा कि जो करिकुलम है, जो पाठ्य चर्चा है, साधन है, जिसमें बच्चों के जो भी ऑब्जेक्टिव्स हैं, जो भी नीड्स हैं, वो उसको प्राप्त करने के लिए उनको योग्य बनाता है। ठीक है, तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही। बारह नंबर, करिकुलम शब्द की उत्पत्ति किस भाषा का शब्द है? ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, मोस्ट रिपीटेड और एग्जामिनर का फेवरेट क्वेश्चन है। जो करिकुलम जो शब्द है उसकी उत्पत्ति किस भाषा का शब्द है? अंग्रेजी, लैटिन, रोमन की फ्रेंच। तो ये आपका लैटिन शब्द का मतलब भाषा का शब्द है। नेक्स्ट है, पाठ्यक्रम की अवधारणा विस्तृत एवं व्यापक है, ये कथन है। सत्य असत्य पता नहीं की अधिकांश। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही। ऐसे ही आपको और अगर एमसीक्यू चाहिए तो आप इसको टेलीग्राम लिंक से ज्वाइन हो सकते हो, वहाँ पे ले सकते हो।
ठीक है, नोट्स भी प्रोवाइड कर सकते हैं, बाकी के एमसीक्यू हम लोग नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करेंगे। ठीक है, वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जो भी बच्चे सेमेस्टर एग्जाम से परेशान हैं उन तक ये वीडियो पहुंच सके। ठीक है, चाहे आप सेमेस्टर एग्ज़ाम, चाहे बी ए हो, B S C, B com, M A, M S C, M com, सारी चीज़ें आपको यहाँ चैनल पर प्रोवाइड की जाती हैं। Important M C Q, important subjective question, important notes, सारी चीज़ें hand written notes. Okay, thank you.